Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे rheumatoid arthritis को। ये भी arthritis का एक दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है। इसके पहले की वीडियो में हमने जाना था ऑस्टियोआर्थराइटिस के बारे में। तो फ्रेंड्स, arthritis यानी जॉइंट की जो भी परेशानियां होती हैं वो दो तरह की हो सकती हैं, या तो पैथोलॉजिकल होगी या तो फिजियोलॉजिकल होगी। फिजियोलॉजिकल का मतलब हुआ कि शरीर में कोई डिजीज़ नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, लेकिन उम्र के साथ, वेयर एंड टीयर के साथ एक डिजनरेशन आती है, जो कि हमने डिस्कस कर लिया था ऑस्टियोआर्थराइटिस के वीडियो में। आज हम जानेंगे rheumatoid arthritis क्यों होता है, क्या Symptoms होते हैं इसके, मतलब क्या क्या लक्षण देख करके आप पहचान कर सकते हैं कि आपको rheumatoid arthritis है। साथ में हम शॉर्ट में डिस्कस करेंगे ऑस्टियोआर्थराइटिस और rheumatoid arthritis में क्या डिफरेंसेस हो सकते हैं, मैनेजमेंट और homeopathic treatment क्या होता है, पूरी डिटेल में हम जानेंगे इस बीमारी के बारे में। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, बात करते हैं rheumatoid arthritis. जहाँ पर भी rheumatoid arthritis आता है, इसका मतलब होता है जॉइंट्स का इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर शुरू हो गया है। मतलब आपके शरीर में इन्फ्लामेशन आ गई है, रेडनेस आ गई है, पेन हो गया है, साथ में सूजिश हो सकती है। ये तीन चीज़ें होती हैं जिससे पता चलता है कि शरीर में इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर है। तो जो rheumatoid arthritis होता है ये आपके शरीर में तब होता है जब आपके शरीर का जो इम्यून सिस्टम होता है आपके खिलाफ हो जाता है। मतलब ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है। शरीर में बहुत तरह के ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स हो सकते हैं। अभी तक तीस तरह के ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं। जॉगिन सिंड्रोम होता है, एस एल ई होता है, सोराइसिस होता है, विटिलिगो होता है। बहुत सारे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं जिसमें हमारा इम्यून सिस्टम ही हमारे खिलाफ होकर हमारे हेल्दी सेल्स को डैमेज करने लगता है। तो rheumatoid arthritis में भी यही होता है। ये एक arthritis का एक ऐसा फॉर्म है जो यंग एज को, यंग जनरेशन को अफेक्ट करता है और उनको डिसेबिलिटी दे सकता है। तो फ्रेंड्स, ये जो बीमारी होती है, ये जो arthritis होता है, ये ज़्यादातर महिलाओं में होता है। महिलाओं और पुरुषों में पहले ऑस्टियोआर्थराइटिस डिस्कस किया था, उसमें भी वो भी महिलाओं में ज़्यादा होता है और ये भी महिलाओं में ज़्यादा होता है। और इसकी सबसे ख़ास बात है कि ये जो बीमारी होती है आपके छोटे जॉइंट से शुरू होती है। आपके शरीर के छोटे छोटे जितने भी जॉइंट्स होते हैं उनमें हल्का हल्का सा दर्द रहने लग, लग सकता है। चाहे वो पैरों की उंगलियों से शुरू हो सकता है, चाहे वो आपके हाथों की उंगलियों से ये दर्द शुरू हो सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जब पेशेंट सुबह सो करके उठता है तो उसके हाथों में अजीब सी जकड़न होती है, हाथों पैरों में जकड़न हो सकती है, दर्द होता है और ये दर्द और जकड़न करीब आधा घंटा तक बना रहता है। अगर ऐसे लक्षण हैं कि आप पिछले छः महीने से लगातार सुबह उठने के बाद करीब तीस मिनट तक आपके शरीर में जकड़न बनी रह सकती है, बनी रहती है और साथ के साथ कोई आपकी फैमिली में ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है या आपको ही कोई दूसरा ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, तो ये हो सकता है कि आपको rheumatoid arthritis है।
तो rheumatoid arthritis छोटे जॉइंट्स को अफेक्ट करता है, कम एज के लोगों को होता है और मॉर्निंग स्टिफनेस इसमें ज़्यादा होती है। स्टिफनेस कभी भी हो सकती है, लेकिन सबसे ज़्यादा कॉमन होती है जब आप रेस्ट करते हैं। आप रेस्ट करके जब उठते हैं तब होती है। ऑस्टियोआर्थराइटिस में होता है कि जब हम कोई काम करते हैं, हम थक जाते हैं, तब होती है। ऑस्टियोआर्थराइटिस में जो जॉइंट्स होते हैं उनमें रगड़ खाने के बाद परेशानी शुरू होती है और इसके अंदर जो इन्फ्लामेटरी सेल्स होते हैं वो हेल्दी सेल्स को अफेक्ट कर देते हैं, जॉइंट्स के अंदर घुस जाते हैं इन्फ्लामेटरी सेल्स और हमारे बोन के सेल्स को डैमेज कर देते हैं, उसके कारण हमको arthritis ये होता है। और फ्रेंड्स rheumatoid arthritis में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो arthritis होता है धीरे धीरे बढ़ता जाता है और आपको एक समय पे बिल्कुल डिसेबल कर देता है। इसके अलावा ये जो arthritis होता है विंटर्स में प्रॉब्लम बढ़ जाती है। बहुत सारे पेशेंट्स को जब सर्दियों का समय होता है तो दर्द जकड़न काफ़ी देर तक बनी रहती है और काफ़ी ज़्यादा डिसेबलिंग वो फील करते हैं। इसके अलावा ये जो बीमारी होती है rheumatoid arthritis, इसमें प्रिवेंशन नहीं हो सकता है क्योंकि ये एक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है, आपके शरीर से ही उत्पन्न होने वाली एक बीमारी है, तो इसमें कोई प्रिवेंशन नहीं है, लेकिन फिर भी हम बहुत तरह से इसको मैनेज कर सकते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं कि इसका डायग्नोसिस कैसे किया जा सकता है। तो पहले तो हमने क्लिनिकल Symptoms के साथ समझा कि हम रूमेटॉइड को कैसे समझ सकते हैं कि हमको रूमेटॉइड है या ऑस्टियो है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि ये एक इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर है तो इसके अंदर आपको कुछ इन्फ्लामेटरी चेंजेस देखने को मिलेंगे। आप जब अपना ब्लड इन्वेस्टिगेशन कराएंगे तो उसमें आपको ई एस आर के लेवल्स बढ़े हुए मिल सकते हैं या आपका सी आर पी लेवल बढ़ा हुआ मिल सकता है, सी रिएक्टिव प्रोटीन्स जो होते हैं वो बढ़े हुए मिल सकते हैं, या इसके अलावा फ्रेंड्स आपका जो एंटी सी सी टेस्ट जो कि बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक होता है रूमेटॉइड के लिए वो भी बढ़ा हुआ हो सकता है। सी आर पी लेवल्स मतलब सी रिएक्टिव जो प्रोटीन्स होते हैं हमारे लीवर से हमारे शरीर में जाने वाला एक प्रोटीन होता है। जब हमारे शरीर में किसी भी तरह का इन्फ्लेमेशन आता है तो हमारा लीवर इन प्रोटीन्स को रिलीज़ करता है, उनसे फाइट बैक करने के लिए स्पेशल काइंड ऑफ प्रोटीन्स होते हैं जो इन्फ्लामेटरी स्टेज पर ही हमारे शरीर में पाए जाते हैं। और इसके अलावा आपका आर ए फैक्टर भी पॉजिटिव हो सकता है। और आर ए फैक्टर के बिना भी जो क्लिनिकल Symptoms अगर आ रहे हैं कि आपको सारे Symptoms rheumatoid arthritis के मिल रहे हैं, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको आर एच आपका आर ए फैक्टर नेगेटिव है तो आपको arthritis नहीं हो सकता है। आर ए फैक्टर नेगेटिव होने के साथ भी आपको Symptoms अगर आ रहे हैं तभी भी आपको rheumatoid arthritis हो सकता है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर 16 साल से कम के लोगों को ये प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि ये एक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है, ये शरीर में कभी भी शुरू हो सकती है, तो 16 साल से जो कम एज के लोग होते हैं अगर उनके अंदर ये बीमारी शुरू हो रही है, rheumatoid arthritis शुरू हो रही है, तो उसको जुवेनाइल rheumatoid arthritis बोला जाता है। अब हम बात करते हैं कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या हो सकती हैं। तो फ्रेंड्स ये जो बीमारी होती है एक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है, आपके शरीर में लगातार चलती रहती है, लगातार आपके शरीर में काम करती रहती है, तो ये आपको डिसेबल भी कर सकती है, ये आपको बेड रिडन कर सकती है, आपके मूवमेंट्स को रिस्ट्रिक्ट कर सकती है। और इस बीमारी के बारे में सबसे ज़्यादा ख़राब बात ये है कि सबसे ज़्यादा यंग लोगों को अफेक्ट करती है, तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस इसके हो सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसके मैनेजमेंट की, इसका Treatment की। तो फ्रेंड्स इसका प्रिवेंशन तो नहीं है, लेकिन हम कहीं ना कहीं अपने डाइट से इसको थोड़ा सा मैनेज कर सकते हैं।
अपनी डाइट में हमको सबसे ज़्यादा ओमेगा थ्री फैटी एसिड चीज़ें लेनी चाहिए, जैसे फ़िश में अवेलेबल होती है या अखरोट यानी वॉलनट में अवेलेबल होती है या फ्लैक्स सीड्स में। तो जितने भी मेरे पास जॉइंट से रिलेटेड पेशेंट्स आते हैं उनको अपने डाइट में ड्राई फ्रूट्स स्पेशली वॉलनट और ओमेगा थ्री फैटी एसिड के लिए और फ्लैक्स सीड्स लेने के लिए बोलती हूँ। और इसके अलावा अपनी डाइट में सबसे ज़्यादा इंक्लूड करना है एंटी इन्फ्लामेटरी फूड्स, जैसे हमारे घर में ही अवेलेबल होते हैं, हल्दी है हमारे घर में अवेलेबल रहती है, या हमारे घर में अदरक है, जिंजर है, ये सारी एंटी इन्फ्लामेटरी होते हैं, हम इनको लेने के लिए भी बोलते हैं। और इसके अलावा फ्रेंड्स हम अवॉइड करने के लिए बोलते हैं कि जो लोगों को भी ये परेशानी हो रही है वो अपने खाने में ज़्यादा चीनी, ज़्यादा नमक वाली चीज़ें नहीं खाएं, या जो बिस्किट्स नमकीन्स आते हैं इनको भी अवॉइड करने के लिए बोलते हैं। और उनको ज़्यादा से ज़्यादा ब्रोकली, कीवी, एवोकेडो या स्वीट पोटैटो, इन सब चीज़ों में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, तो उनको हम लेने के लिए बोलते हैं। तो इसके बाद हम बात करते हैं homeopathic treatment क्या किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स होम्योपैथी में ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स का बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। मेरी बहुत सारी वीडियोस ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स के ऊपर ऑलरेडी हैं। आज मैं बताने जा रही हूँ कि rheumatoid arthritis में कैसे homeopathic treatment किया जा सकता है कि आपको सारी ज़िंदगी स्टेरॉइड्स या पेन किलर्स नहीं लेना पड़े। सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे ज़्यादा जो दी जाने वाली मेडिसिन है उसके बारे में। सबसे ज़्यादा दी जाने वाली मेडिसिन है ब्रायनिया अल्बा। ब्रायनिया अल्बा को हम तब देते हैं जब पेशेंट को लगता है कि वो सिर्फ एक जगह बैठा रहे, वो हिलना डुलना बिल्कुल मूवमेंट करना नहीं चाहता क्योंकि उसके जॉइंट्स में बहुत ज़्यादा तेज़ पेन होता है। और अगर आप उसके जॉइंट्स को टच करके देखेंगे, टच करेंगे तो आपको फील होगा कि जो जॉइंट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा गर्म है और सूजिश बहुत ज़्यादा है। और ऐसे पेशेंट को थोड़ी थोड़ी देर बाद बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, पानी बहुत ज़्यादा पीते हैं और साथ में स्वेलिंग बहुत ज़्यादा बनी हुई है। ऐसे Symptoms अगर आपको मिलते हैं तो उसमें हम ब्रायनिया देते हैं। ब्रायनिया को थर्टी पोटेंसी या two hundred potency depending upon the symptoms दिया जा सकता है। दूसरी मेडिसिन की बात करते हैं जो बहुत ज़्यादा कॉमनली इंडिकेटेड होती है, वो है रस्टॉक्स। रस्टॉक्स को हम तब देते हैं जब पेशेंट को जॉइंट्स में पेन है, स्वेलिंग है, लेकिन पेशेंट इतना ज़्यादा रेस्टलेस है कि वो एक जगह बैठ नहीं सकता है। बिल्कुल अपोजिट है ब्रायनिया के। ब्रायनिया एक जगह बैठा रहना चाहता है, रस्टॉक्स चहलकदमी करता रहता है, पेन हो रहा है फिर भी वो एक जगह बैठ नहीं सकता। उस पेन के कारण उसके अंदर इतनी ज़्यादा इरिटेबिलिटी है कि वो टहलता रहता है और उसको टहलने से भी उसको रिलीफ मिलता है। जब सुबह सो करके उठता है तो उसके पैरों में जकड़न रहती है, लेकिन जैसे जैसे काम करना शुरू करता है जकड़न काफ़ी हद तक कम हो जाती है। अगर ऐसे Symptoms दिखते हैं तो हम रस्टॉक्स दे सकते हैं। रस्टॉक्स को भी हम थर्टी पोटेंसी में मोस्ट प्रेफरेबली देते हैं। तो थर्टी पोटेंसी में इसके दिन में तीन बार तीन तीन चार चार बूंदें लेने से आराम मिलता है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट मेडिसिन आ जाती है हमारी कॉलोफाइलम। कॉलोफाइलम को हम तब देते हैं जब हमारे पैरों की, हाथों की उंगलियों में, छोटी छोटी उंगलियों में बहुत ज़्यादा दर्द बना रहता है। स्पेशली फीमेल्स के केसेस में कॉलोफाइलम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब मेंसेस के आसपास शरीर का दर्द, शरीर के जो जॉइंट्स हैं उनका दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ जाता हो, पेशेंट को इतना ज़्यादा दर्द रहता हो और साथ में मेंस्ट्रुअल कंप्लेंट्स के साथ ये प्रॉब्लम बढ़ जाती हो तो उनके केसेस में हम कॉलोफाइलम देते हैं। कॉलोफाइलम को हम थर्टी पोटेंसी में देते हैं, तीन तीन चार चार बूंदें दिन में तीन बार ली जा सकती हैं। फ्रेंड्स, इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट मेडिसिन की। नेक्स्ट मेडिसिन है कॉस्टिकम। कॉस्टिकम मेडिसिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर इसमें टेंडन्स भी इन्वॉल्व हो गए हैं, आपके टेंडन्स में कॉन्ट्रैक्शन हो गई है, पैर सही से आप रख नहीं पाते, चल नहीं पाते, इनस्टेबिलिटी हो गई है और साथ के साथ ये जो प्रॉब्लम्स आपकी हो रही हैं, जब मौसम थोड़ा सा रेनी होता है, थोड़ा सा डैम्प वेदर होता है, तब उसको सारी प्रॉब्लम्स में आराम मिलता है। तो अगर ऐसे Symptoms मिलते हैं तो कॉस्टिकम को थर्टी पोटेंसी में तीन तीन चार चार बूंदें ली जा सकती है। इसके बाद बात करते हैं एक और मेडिसिन की, और वो मेडिसिन है मेडोरेनम। मेडोरेनम तब देनी होती है जब आपने बहुत सारी मेडिसिन दे दिया लेकिन उनको रिलीफ नहीं मिल रहा है और पेशेंट को रात में ज़्यादा परेशानी होती है। रात में जब पेशेंट लेटता है तो दर्द के मारे सो नहीं पाता, पैर को उठा करके सोना चाहता है, पैर को थोड़ा सा लिफ्ट करके रखता है और सारी प्रॉब्लम उसकी रात में जब बेड पे लेटता है हीट ऑफ बेड के कारण बढ़ जाती है। तो फ्रेंड्स, मेडोराइनम एक नोसोड है तो इसको हायर पोटेंसी यानी वन एम पोटेंसी में दिया जा सकता है। फ्रेंड्स, इसके अलावा बहुत ही इंपॉर्टेंट और स्पेसिफिक मेडिसिन है rheumatoid arthritis की, उसका नाम है टेमस कम्युनिस। ये मेडिसिन तब ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है जब आपको बोन्स में इतना ज़्यादा अनबियरेबल पेन होता है कि लगता है कि कुछ मैं इसमें मसाज करूँ, कुछ इसमें अप्लाई करूँ, तो उसके लिए आउटर एप्लीकेशन के लिए ये मेडिसिन है। इसको मदर टिंचर फॉर्म में आप किसी भी ऑयल में मिला करके अपने बोन्स पे अगर अप्लाई करते हैं, जॉइंट्स में अप्लाई करते हैं तो दर्द में आपको आराम मिलता है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ मेडिसिन हैं जो rheumatoid arthritis के केसेस में सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती हैं। फ्रेंड्स, होम्योपैथी में rheumatoid arthritis के लिए बहुत सारी मेडिसिन हैं, सेवेंटी टू एटी मेडिसिन हैं। उसमें से किस पेशेंट को कौन सी मेडिसिन दी जानी है ये डिसाइड होता है पेशेंट के Symptoms के ऊपर, जिसको हम कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन बोलते हैं। Rheumatoid arthritis को पूरी तरह से क्योर करने के लिए हमें सारे Symptoms चाहिए होते हैं। उसके क्या Symptoms में उसको रिलीफ मिलता है, कौन से टाइम पे वो अच्छा फील करता है, कौन से टाइम पे वो ख़राब फील करता है, कब से उसको प्रॉब्लम है, उसकी एज क्या है, पेन की इंटेंसिटी क्या है, इन सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए जब हम कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन देते हैं तब उसकी बीमारी पूरी तरह से क्योर होती है। लेकिन यहाँ पर मैंने जो मेडिसिन बताई ये भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हैं अगर आप इनको ऐसे ही लेते हैं जैसे एक्सप्लेन किया गया है। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी rheumatoid arthritis के बारे में और इसके homeopathic treatment के बारे में। आई होप कि जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने इस टॉपिक पे आपसे शेयर किया आपको पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, कोई भी डाउट्स हो, कोई भी क्वेरीज हो या कोई भी सजेशंस हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अपनी बीमारी के बारे में आप मुझसे कुछ बात करना चाहते हैं तो CallMe4 App का यूज़ कर सकते हैं, या अगर आप मुझसे अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो क्लिनिक के व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपके साथ शेयर की पसंद आई हो, आज आपने कुछ नया सीखा हो और ये वीडियो आपके काम की हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने नहीं किया हो। Wishing you very good health. Thanks watching.